तो इस चप्टर के सुड़वात वहीं से होती है जहां पर खात्म हुई थी वांग गुनेक डैन पर अटेक करते हुए बोल रहा होता है सच में मैं अपने डिसीजन पर रिग्रेट कर रहा हूँ जो मैंने तुम्हें उस दिन नहीं मारा था पर कोई बात नहीं आज तुम्हार मरना ताई है वहीं उस अटेक को देख दूसरे वारियर बात कर रहे होते हैं असंभब यह अटेक तो सीधे किंग अफ वार और उसके साथियों को हिट किया है क्या सच में मास्टर हुआंग उनके मुह को बंद करने के लिए इतने दूर तक जा रहे हैं इसे देखती भी ऐस तुम्हें हुआंग बोलाओं जिसकी रिप्ले में फिस्ट सेंट बोलता है मैं इसके लिए बहुत पहले से तैयारी कर रहा था पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह इस तरह होगा जो सुन स्वारे टेरेंट उससे पूछता है आखिर तुम्हारे बोलने का क्या मतलब है जि अब ऐसा लग रहा है कि हम इसमें कुछ भी नहीं कर सकते तो क्यों ना अब सिच्वेशन जब इस तरह बदल ही चुकी है तो हम इसे कॉंपलीटली सेटल कर लेते हैं जो सुन हुआंग बढ़ो दुआंग जिसको सुनते ही कहता है अब हुई न बात इसी के साथ वह अपने कोल्ड पैरास साइट को एक्टिवेट करने लगता है वहीं दूसरी तरफ इन सब से अंजान स्वारे टेरेंट अभी भी बोल रहा होता है मास्टर हुआंग बुक तो तुम नकली हो आखिर तुमने हमारे रूल्स को वाइलेट कैसे किया या तुम्हें लगता है कि हैवन इ कहता है यह कैसे हुआ आकर मेरे बॉड़ी के अंदर इस तरह क्यों बिहेव कर रहा है इधर स्वार टेरेंट भी उस जटके को महसूस कर कहता है यह किस तरह का सिम्टम है मेरी क्यू आए वह इतनी असानी से क्यों घटती जा रही है या ऐसा हो सकता है कि मुझे पोईजन दि परसाइट वह इस पूरे समय तुम्हारी बॉड़ी को खत्म करता हुआ जा रहा है तो यूनियूपजा यानि की नाइन सेंटरल का है उससे बोलता है क्या यह सच में तुम ही थे जिसने की असली मास्टर वांगु के साथ ऐसा किया है पर फिश्ट सेंट उसकी बातों का ना बोलने की तो कोशिश करता है पर वह कुछी भी नहीं बोल पाता दूसरी तरफ हम इस बंदे जांक सौंग को देखते हैं जिसको की कोई बोल रहा होता है मास्टर आप के साथ क्या हुआ है क्या ठीक है वही फिश्ट सेंट बोल रहा होता है क्यवाल एक चीज जो मुझे नि बोल चुका हूं तो थोड़ा सा समाल लेना वह काफी जैदा परिशान होता हुआ बोल रहा होता है नहीं यह काफी ही तेजी से मेरी क्यूआ को कम करती जा रही है वहें वांग बुग गुनायक अपने भराज को निकालते हुए बोल रहा होता है मैं और मेरे फाइब डिरागन अपने एरोगेंस में फाइब ग्रेट फैमिलियों को अंडिरेस्टिमेट कर रहे थे आजकर तुम बेवकूफ लाइन लिक के कमीने तुम एक छोटे से बिंदू से उठकर इतनी ऊपर आने की हिम्मत कैसे कर सकते हो मैं हमेशा से तुम लोगों को रौंदना चाहता था फिस जहर के कारण हर कोई मर जाएगा वहें हुआंगबु गुनैक की बातों को सुन कुछ वारियर बोल रहे होते हैं तुम केवल हमें इन दो कारणों से मारना चाहते हो मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगा हुआंगबु मुयक तो हुआंगबु गुनैक उन सभी के मज का वाज सुनाई देता है जो कि बोल रहा होता है क्या तुमको सच में लगता है कि मैं तुम्हारे इस पागल पंती को बरदास्त करूंगा हम देखते हैं वहां पर ड्यान आ चुका होता है जिसको कि देख वांगबु मुया काफी ही जैदा हैराने के साथ उससे पूछता है क् पागल तुम मुझे बोल रहे थे पर हर कते तो तुम्हारी पागल पंती वाली है इसी के साथ वह काफी ही जोरों से चिल लाता है और ड्यान के अटैक को बस अपने दोनों हाथों का यूज करते हुए उसे दो हिस्सों में बांटते हुए क्याता है तुम हराम खोर पागल क समीने कहीं के तुम्हें क्या लगता है मैं कौन हूँ इसी के साथ वह ड्यान कितनी पावरफुल अटैक को बस चुटकियों में तवाह कर देता है जिसके चलते वहाँ पर काफी ही बरा बलास्ट होता है और वह पूरी जगह उसी समय तवाह हो जाती है जबकि ड्यान चुप बलोसम से कहता है यंग लेडी हान ब्लीज फाइब ड्रेगन लिक के अफसे सोका ध्यान रखिये तो आईस बलोसम कहती है हाँ मैं समझ गई तभी उहाँ पर ओल्डबैगर और हांसु भी आते हुए कहता है आप हमें कैसे भूल सकते हैं आपने तो हमें काफी निरास किया ब उन सभी को एक साथ डैन के पीछे देख वांगो मुयांक कहता है या मैं सच में इन जैसे कमजोरों को एक साथ होर्स को जोयन करते हुए देख रहा हूं यह कितना पैथिटिक है तो ड्वांग उससे बोलता है आँ सही कहा उनके जैसे कमजोर लोग आपके सामने कुछ भी न स्ट्रॉंग हो बेहतर होगा कि तुम खुद को पुरी तरह से तैयार कर लो क्योंकि गांगो के 72 वारियर वो भी आसा है मेरे पौईजन के आके मेरा पौईजन बलड एस्ट्रेम में परवेश करके अटैक करता है इसलिए तुम यह सोचने की गलती भी मत करना के तुम अपन दोल से मुह को अपने पैरो से कुछलता हुआ सीधे हुआं वो गुनया की और बढ़ चुका होता है और तुरंथ ही उसके पास पहुंचकर उसके फेज पर काफी ही जोरदार तरीके से अपने पंच को बनाता हुआ गुसा मारते भी उसे बताता है आखिर तुम कब तक नहीं आई है तो इस मानवा की अगली वीडियो कब आएगी मुझे नहीं पता और गाइस मैंने अपने पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था कि जो भी मेरे सवाल का जवाब देगा मैं उसे सौट आउट दोंगा पर किसी अन्नोन कारण के कारण मैं ऐसा नहीं कर पाया पर खायर कोई बात नहीं अब जब कि मैंने आप लोगों को वादा किया था तो निभाना तो परेगा ना तो चलिए देखते हैं आखिर किन भाईयों ने क्या कोमेंट किया है एनिमेशन कहते हैं कि he was his friend in the starting episode I don't know his name बट सौट आट दे दो अरे यार हैर ठैंक्स ब्रो अब ये मत पूछना कि मैंने थैंक्स क्यों बोला आगे सुसांत बोलते हैं king of war का दोस्त डैन को बचाते हुए खाय से गिर गया था अरे नहीं भाई वो गिरा नहीं था बलकि उसकी रीड की हड़ी को तोर कर खाय से नीचे फेक दिया था आगे लक्षे राज बोलते हैं ब्रो सही कहा आपने सिवाजी राठोड जीसी हंटर कहते हैं भाई मेन करेक्टर का फ्रेंड है आरिका गेमिंग कहते हैं ब्रो पहारी से गिर गया था वो है जिसको कि मार कर फेक दिया गया था नाम तो मैं भूल गया हूँ पर आइधिंक यहीं बोलना चाहते हो ना आप आरनिका गेमिंग राज कुमार कहते हैं स्टार्टिंग एपिसोड में करेक्टर का फ्रेंड है किसी के साथ सारे कमेंट यहीं पर खत्म होते हैं और यार मैं किसी का नेम अगर गलत ले लिया हूँ तो मुझे माफ करना और मुझे जरूर बताना ताकि मुझे भी पता चले बहांगी मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तब के लिए सब अपना ध्यान रखिए